Rajasthan के गांव में एक ऐसी घटना हो रही है जिसको लोग भूत से, जिसको लोग तंत्र मंत्र से जोड़ करके देख रहे हैं। घटना में आग लग जा रही है और ये आग कहीं भी लग जा रही है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक वार्निंग देना चाहूँगा कि अगर इस वीडियो को रात में आप देख रहे हो तो प्लीज़ इसे दिन में देखिए, अगर आपको ऐसी बातें सुन करके डर लगता है तो। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और ये विचित्र टाइप की घटना के बारे में बताते हैं। राजस्थान में एक गांव है भौसली। इस गांव में एक घर है और उस घर में आग लग रही है। आग एक छोटी सी चीज मैं आपको बता रहा हूं, जो यहाँ पे हो रहा है ये पूरे गांव को सदमे में डाले हुए है। दरअसल समझिए कि घर के बेडरूम में या फिर घर के किसी बक्से में या फिर घर के कहीं भी या फिर जहाँ पे पशु बांधे जाते हैं वहाँ पर किसी भी कोने में कभी भी किसी भी क्षण आग लग जा रही है। अब आपको लग रहा होगा कि शायद कोई लगा रहा होगा और बेवकूफ़ बना रहा होगा, तो ऐसा स्टार्टिंग में सबको लगा। लेकिन उसके बाद इनके घर में एक तारीख को, पिछले महीने में एक तारीख को इनकी दादी की मृत्यु होती है। सुनते रहिए, दादी की मृत्यु होती है एक तारीख को, जिनका नाम कस्तूरी देवी रहता है। ठीक तेरह दिन बाद उसी घर में उनके छोटे बेटे की मृत्यु हो जाती है। सिलसिला यहीं तक नहीं थमता। ठीक चौदह दिन बाद छोटे बड़े से छोटे लड़के जिसकी मृत्यु हुई थी उससे एक बड़ा लड़का रहता है, उसकी भी ठीक चौदह दिन बाद मृत्यु हो जाती है। और इसी के साथ साथ ये रहस्यमयी घटना आग लगने की ये चलती रहती है। प्रशासन को भी बुलाया जाता है, लेकिन प्रशासन आग लगने की घटना को क्लियर नहीं कर पाता है। मैं फिर वहीं पे चलना चाहूँगा कि आप लोगों को लग रहा होगा कि कोई आग लगा देता होगा, तो यहाँ पे जो ग्रामीण हैं, जो गांव के लोग हैं, उनका कहना है कि जब से ये घटना प्रारंभ हुई है तब से गांव वाले भी वहाँ पर पहरा दे रहे हैं और पहरा देने के बावजूद भी आग लग जा रही है।
अब गांव वाले जो कह रहे हैं टोना टोटका से इस चीज़ को जोड़ करके देख रहे हैं। साथ ही साथ बहुत कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम्स हो रही हैं। गांव वालों का कहना है कि हम बाहर रह रहे हैं और घर में आग लग जा रही है, बक्से के बक्से के भीतर आग लग जा रही है। अब ये मामला क्या है, पूरा गांव हैरान है। गांव ही नहीं, अब तो मीडिया भी, पुलिस भी हैरान है और पुलिस आश्वासन दे रही है। पुलिस यहाँ तक कि घर वालों से भी पूछ रही है कि किसी के साथ आपकी दुश्मनी हो तो बताइए, लेकिन घर वाले तो बोल रहे हैं किसी के साथ दुश्मनी नहीं है। अच्छा, जो तीनों की तीनों मृत्यु हुई हैं, कहा जा रहा है कि एक बार उल्टी होती है और उसके बाद मृत्यु। तीनों की मृत्यु में ऐसा ही घटनाक्रम सामने आया है। अब एक तो अचानक से आग लगना, कहीं भी किसी भी वक्त पहरे में भी आग लग जाना, भैंस के खाने वाले चारे में आग लग जाना, उसके घर में आग लग जाना, बक्से में आग लग जाना, किसी घर के कोने में कपड़े में आग लग जाना, ये कुछ अजीब टाइप का सिम्टम नहीं आपको दिख रहा है। हालांकि मैं दावा नहीं करता हूं कि ये अजीब है या फिर किसी का षड्यंत्र है या फिर क्या है, लेकिन जो मामला सामने निकल के आ रहा है ये बिल्कुल डरा देने वाला है। बयासी वर्ष की दादी की मृत्यु के बाद दो बेटों का मृत्यु होना, वो भी तेरह दिन और चौदह दिन के अंतरकाल में, एक ही महीने में तीन लोगों का मरना, एक बार उल्टी करके मरना, ये अपने आप में ही भयावह प्रतीत हो रहा है। तरह तरह की बातें लोग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक मामला साफ नहीं हो पाया है। आपको क्या लगता है कि क्या हो सकता है, आप बताइए। और प्रशासन भी अपना काम अब कर रही है, लेकिन अभी तक कुछ नहीं पता चला। बाकी कुछ भी नई अपडेट्स आती हैं तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। राम राम, मैं हूं अंकित सिंह।